आइए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं दिल्ली सल्तनत 1206 से 1526 ईस्वी तक। एक बात कहना भूल गई बच्चों, आपको बताना था मुझे कि मैं जो ये पढ़ा रही हूँ वो आपके I A S, R A S, R J S अर्थात और भी जैसे कंपटीशन है फर्स्ट ग्रेड टीचर के लिए, सेकंड ग्रेड टीचर के लिए, एवरी टीचरशिप में ये बहुत काम आएंगे आपके, इसलिए इसको प्लीज़ ध्यान से देखो, आपके ही काम की चीज़ें हैं। अब इसको ध्यान से समझने की कोशिश करना। 1206 से 1526 तक में किल कितने राजवंश हुए saltanat kaal में? पाँच, जिसमें 320 वर्षों तक इन्होंने शासन किया और सबसे ज़्यादा शासन करने वाला वंश जो था चौरानवे वर्ष तक तुगलक वंश। 30 वर्ष तक खलजी वंश ने शासन किया है। शासकों में बहलोल लोदी, शासकों में अगर नाम ले, अगर वंश में पूछे तो तुगलक वंश चौरानवे वर्ष तक और खिलजी वंश तीस वर्ष तक। शासकों में पूछे तो बहलोल लोदी अड़तीस वर्षों तक और उससे थोड़ा सा कम सैंतीस वर्ष तक फिरोज तुगलक, वन ईयर कम। नासिरुद्दीन खुसरो शाह, गियासुद्दीन तुगलक, फिरोज तुगलक, सिकंदर लोदी, दो तो तुगलक हो गए ना, गियासुद्दीन तुगलक, फिरोज तुगलक और सिकंदर लोदी, एक और हो गया नासिरुद्दीन। ये कहते हैं हिंदू माँ की संतान थे। saltanat kaal में सल्तनत शासक कौन से ऐसे सल्तनत शासक थे जो हिंदू माँ से पैदा हुए थे? तो नासिरुद्दीन खुसरो शाह, गियासुद्दीन तुगलक, फिरोज तुगलक और सिकंदर लोदी, ये सुल्तान हिंदू माँ की संतान थे। सल्तनत में सबसे बड़ा साम्राज्य मोहम्मद बिन तुगलक का था। सबसे बड़ा मोहम्मद बिन तुगलक का था। उसका साम्राज्य तेईस प्रांतों में विभाजित था। कहाँ? तेईस प्रांतों में बटा हुआ था। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है बच्चों। दिल्ली सल्तनत का अंतिम तुर्की सुल्तान नासिरुद्दीन महमूद था, जो कि तुगलक वंश का भी अंतिम सुल्तान था। दिल्ली सल्तनत का अंतिम तुर्की सुल्तान नासिरुद्दीन महमूद था। ये याद रखना, अंतिम सुल्तान कौन था? अंतिम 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 याद रखना, नासिरुद्दीन महमूद शाह तुगलक वंश का अंतिम सुल्तान था। आगे देखते हैं शासकों का नाम और उनकी कालावधि। अब देखते हैं बच्चों, सबसे पहले इनको ना देखते हुए आपको सॉरी मा, मामलुक या गुलाम वंश कहते हैं। कुतुबुद्दीन ऐबक 1206 से 1210 में, आराम शाह 10 से 11, इल्तुतमिश 11 से 36, रुकनुद्दीन फिरोज 36, बारह छत्तीस, रजिया 36 से 40, बहराम शाह 40 से 42, अलाउद्दीन मसूद शाह बयालीस से छियालीस, नासिरुद्दीन महमूद बारह सौ छियालीस से पैंसठ, बलबन छियासठ से सत्तासी तक, कैकुबाद बारह सौ सत्तासी से नब्बे तक और क्यूमर्स बारह सौ नब्बे ईस्वी तक। अब खिलजी में देखो बच्चों, ये इंपॉर्टेंट है। देखो गुलाम वंश में कितने में ग्यारह, याद रखना गुलाम वंश में कितने शासकों के बारे में गिना जा रहा है अपन को, ग्यारह।
जबकि खिलजी वंश में अपन ने कितने शासकों का वर्णन देखना है? केवल सिक्स का। अब देखो, जलालुद्दीन खिलजी नब्बे से बैठा और छियानवे तक, छः साल, बारह सौ छियानवे तक। फिर इब्राहिम रुकनुद्दीन जो केवल बारह सौ छियानवे ही बैठा, अलाउद्दीन खिलजी बारह सौ छियानवे से तेरह सौ सोलह, शिहाबुद्दीन उमर उमर बैठा सोलह में वापस, और मुबारक शाह सोलह सौ बीस और नासिरुद्दीन खुसरो जो तेरह सौ बीस। देख लो बच्चों कितने आए? छः। ये ध्यान रखना, गुलाम वंश में ग्यारह, खिलजी वंश के छः। आगे इनके सन, आप सोच रहे हो सन कैसे याद होगी, तो अपन रट लेंगे, याद कर लेंगे, तरीका निकालेंगे, लेकिन एक बार ये ऊपर ऊपर से मैं आपको समझा रही हूँ। ये ध्यान रखना कि गुलाम वंश में ग्यारह है और खिलजी वंश में छः हैं। आगे देखते हैं तुगलक वंश में कितने राज, राज शासक इंपॉर्टेंट जो शासक हुए वो कौन कौन से थे। गयासुद्दीन तुगलक 1320 से लेके 1325 तक, फिर बिन तुगलक आया 1325 से इक्यावन, फिर फिरोज तुगलक तेरह सौ इक्यावन से अट्ठासी, गयासुद्दीन तुगलक द्वितीय जो कि तेरह सौ अट्ठासी से लेके एटी नाइन, अबू बकर शाह तेरह सौ एटी नाइन से लेके मतलब उन्यासी से उनबे से लेके नब्बे ईस्वी तक, नासिरुद्दीन महमूद शाह तेरह सौ नब्बे से चौरानवे तक, अलाउद्दीन सिकंदर शाह चौरानवे में और नासिरुद्दीन महमूद तेरह सौ चौरानवे से चौदह सौ बारह। अब देखो बच्चों, तुगलक में आठ, तुगलक में आठ राजा हुए हैं। अब सैयद वंश, सैयद वंश में चार। अब देखो चार का उल्टा आठ, देखो पहले तीन, फिर चार, फिर आठ, फिर छः और फिर ग्यारह, ऊपर ऊपर उल्टा जाएंगे तब। लेकिन पहले देखते हैं सैयद वंश के बारे में। खिज्र खां चौदह सौ बारह, चौदह से इक्कीस तक, मुबारक शाह इक्कीस से चौंतीस तक, मोहम्मद शाह चौदह सौ चौंतीस से लेके पंद्रह चौदह पैंतालीस तक, फिर अलम शाह चौदह सौ पैंतालीस से इक्यावन तक। अब देखो बच्चों आगे देखते हैं लोधी वंश के बारे में। बहलोल लोधी, सिकंदर लोधी और इब्राहिम लोधी। बहलोल जो आया इक्यावन से एटी नाइन नब्बे तक, फिर फोर्टीन एटी नाइन चौदह सौ उनबे से लेके पंद्रह सौ सत्रह ईस्वी तक, और इब्राहिम लोधी पंद्रह सौ सत्रह से छब्बीस तक। अब आप सोच रहे होंगे कि मैम पढ़ाई जा रही है, ये सने याद नहीं हो रही है, तो अभी इसका सीधा सा तरीका है, जैसे जैसे शासक आएंगे उनके को ध्यान में रखते हुए अपन को याद रखनी है। ऐसे आप एक साथ पढ़ोगे तो आपको याद नहीं होगी। ये तो एक बे, बेस जैसे अपन को क्या पढ़ना है वो बताया है मैंने। अब आगे पढ़ते हैं अपन।
दिल्ली सल्तनत का अंतिम सुल्तान, दिल्ली सल्तनत का अंतिम सुल्तान कौन था? इब्राहिम लोदी। देखो बच्चों, जो अपन ने पहले पढ़ा था वो टर्की सुल्तान नासिरुद्दीन महमूद था। तुर्की, तुर्की सुल्तान अगर पूछे नासिरुद्दीन महमूद था, जो कि तुगलक वंश का अंतिम सुल्तान था। ये वेरी इंपॉर्टेंट। तुर्की सुल्तान अगर बोले, वैसे saltanat kaal का अंतिम जो सुल्तान होगा वो था इब्राहिम लोदी, जो कि लोदी वंश का अंतिम सुल्तान था। 1206 से याद रखना इस चीज़ को कि तुर्की अगर पूछ ले तो नासिरुद्दीन महमूद होगा, और जबकि अगर आपको अंतिम सुल्तान, केवल अंतिम सुल्तान पूछे तो इब्राहिम लोदी होगा। ये बातें थोड़ा दिमाग में सेट करना हम इन चीज़ों को। ये लोदी वंश का था, इब्राहिम लोदी तो लोदी से आपको याद हो जाएगा ये लोदी वंश का था, और नासिरुद्दीन महमूद वो तुगलक वंश से रिलेशन रखता था। अब है 1206 से 1526 ईस्वी तक दिल्ली पर जिन राजवंश ने शासन किया उनके लिए दिल्ली सल्तनत शब्द का प्रयोग किया जाता है। इस कालावधि में दिल्ली पर पांच राजवंशों ने शासन किया था। देखो बच्चों, 1206 ईस्वी से 1526 ईस्वी तक दिल्ली पर जिन राजवंशों ने शासन किया उनके लिए दिल्ली सल्तनत शब्द का प्रयोग किया गया है। ये इंपॉर्टेंट है कि दिल्ली सल्तनत शब्द का प्रयोग किन राजवंशों के लिए किया, उन्हीं पांच राजवंशों के लिए जो 1206 से 1526 के टाइम पीरियड में आते हैं। 1206 से 1526 के टाइम पीरियड उनके बीच बीच में जो आते हैं उनके लिए ही सल्तनत, दिल्ली सल्तनत शब्द का प्रयोग किया गया है, इसके अलावा नहीं। इस कालावधि में दिल्ली पर पांच राजवंशों ने शासन किया था। वेरी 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 इंपॉर्टेंट है बच्चों कि दिल्ली सल्तनत में इस दौरान कितने राजवंशों ने शासन किया था? पांच राजवंशों ने इस दौरान शासन किया था। और ये पांच राजवंश कब तक रहे? अब या तो तुम या तो पंद्रह बारह सौ छब्बीस छः से लेके छब्बीस तक, पंद्रह सौ छब्बीस तक याद कर लो, या एक सिंपल सा थॉट दिमाग में रख लो, 320 वर्षों तक, 320 वर्षों तक इन्होंने शासन किया था। अब देखो बच्चों, अपन पहला पढ़ते हैं जिसमें अपन ने मैंने जो बताया अभी, सबसे पहला जो राजवंश था गुलाम वंश या मामलूक वंश, 1206 से पंद्रह बारह सौ नब्बे ईस्वी तक। इम्पोर्टेंट है कि गुलाम वंश कब से कब तक रहा। गुलाम वंश रहा बच्चों 1206 से 1290 ईस्वी तक के बीच में गुलाम वंश रहा है। आइए दोस्तों, अब हम पढ़ते हैं गुलाम वंश के बारे में 1206 से 1290 ईस्वी तक। 1206 से 90 ईस्वी के तीन राजवंशों के नौ शासकों ने ने शासन किया। ये वंश कुतुबी वंश 1206 से 11 ईस्वी तक, शमसी वंश 11 तक से लेके छियासठ तक और बलबनी वंश जो कि छियासठ से लेके नब्बे वंश तक। कुतुबी वंश आएगा छः से ग्यारह तक। कुतुबी वंश कहाँ से कहाँ तक आएगा? बारह से छः से ग्यारह तक। शमसी वंश बारह सौ ग्यारह से लेके छियासठ तक, सिक्सटी सिक्स तक। और बलबनी वंश आएगा बारह सौ छियासठ से लेके बारह सौ नब्बे ईस्वी तक। अब कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में आज पढ़ रहे हैं अपन। बारह सौ छः ईस्वी से दस तक कुतुबुद्दीन ऐबक के माता पिता तुर्किस्तान के तुर्क थे। तुर्की थे, ध्यान रखना है बच्चों कि तुर्किस्तान के तुर्की थे। तुर्की भाषा में ऐबक का अर्थ होता है चंद्रमा का स्वामी। तुर्क भाषा में इसका क्या अर्थ होता है? चंद्रमा का स्वामी। और देखो बच्चों, इन तीनों वंशों के संस्थापक बलबन में गुलाम थे, बचपन में गुलाम, इन तीनों वंश के संस्थापक बचपन में गुलाम थे, किंतु सुल्तान बनने से पूर्व दासता से मुक्त हो चुके थे। दासता से मुक्त हो चुके थे, बचपन में गुलाम थे लेकिन वे दासता से मुक्त हो चुके थे, अतः इन्हें गुलाम वंश कहना अनुचित होगा। ऐबक को प्रारंभ में निशापुर फारस में काजी फखरुद्दीन अब्दुल अजीज कोकी ने दास के रूप में खरीदा। सबसे पहले अगर इसको खरीदा गया ऐबक को, कुतुबुद्दीन ऐबक को काजी फखरुद्दीन ने खरीदा। निशापुर ये कहाँ है? फारस में, वहाँ के एक काजी ने इसको खरीदा। काजी की मृत्यु के बाद में गौरी ने गजनी में ऐबक को खरीद लिया। अब ये मोहम्मद गौरी के हाथ लग गया और उसे अमीर आखुर अश्वशाला का अध्यक्ष का पद दे दिया। आखुर मतलब खुर, खुर, खुर मतलब घोड़े, तो अश्वशाला का अध्यक्ष बना दिया गया। तो काजी से किसने खरीदा? काजी की मृत्यु के बाद ही गौरी ने इसको गजनी से ऐबक को खरीद लिया और ये अश्वशाला का अध्यक्ष बना दिया। इतिहासकार हबीबुल्ला ने इसे मामलुक कहा है। मामलुक, हबीबुल्ला ने इसको मामलुक कहा है। मामलुक अरबी भाषा का एक शब्द जिसका अर्थ है स्वतंत्र माता पिता से उत्पन्न हुए दास। मामलुक का क्या अर्थ होता है? स्वतंत्र माता पिता से उत्पन्न हुए दास। 1206 ईस्वी से 1290 ईस्वी तक का समय गुलाम वंश का काल माना जाता है। यद्यपि सभी शासक ए, एक वंश के नहीं थे, कुतुबुद्दीन ऐबक को छोड़कर गुलाम वंश के सभी शासक तुर्की की अलबरी जनजाति से संबंधित थे। तो केवल ऐबक को छोड़ो दो और सब अलबरी जनजाति से रिलेशन रखते थे। गौरी ने कुतुबुद्दीन ऐबक को तराइन के दूसरे युद्ध के बाद ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में भारतीय प्रदेशों का सूबेदार बनाया था। गौरी ने भिड़ते ही इसको खरीद तो लिया, फिर तराइन के दूसरा युद्ध जब खत्म हुआ तो भारतीय प्रदेशों का एक सूबेदार के रूप में इसको नियुक्त किया। ग्यारह सौ बानवे ईस्वी से बारह सौ छह ईस्वी तक ऐबक ने गौरी के प्रतिनिधि के रूप में कार्य किया। गौरी का प्रतिनिधित्व भारत में कौन कर रहा था उस समय?
ऐबक, ठीक है। अजमेर, कन्नौज और कालिंजर को जीतने का श्रेय कुतुबुद्दीन ऐबक को ही जाता है। अजमेर, कालिंजर और कन्नौज, अजमेर, कालिंजर और कन्नौज को जीतने का श्रेय किसे जाता है? कुतुबुद्दीन ऐबक को। कुतुबुद्दीन ऐबक ने 25 जून 1206 को मोहम्मद गौरी की मृत्यु के बाद लाहौर में भारतीय नागरिकों के अनुरोध पर सत्ता ग्रहण की और लाहौर को ही राजधानी बनाकर मृत्यु पर्यंत वहीं रहा। तो कुतुबुद्दीन ऐबक कभी लाहौर से नीचे आया ही नहीं, वो लाहौर में वहीं रहा। 25 जून 1206 को गौरी की मृत्यु के बाद में लाहौर में स्थानीय नागरिकों के अनुरोध पर, वहीं के नागरिकों के अनुरोध पर वह सत्ता ग्रहण की और लाहौर को ही राजधानी बनाकर वहीं मृत्यु पर्यंत वहीं रहा, वहीं पे जीत, वहीं ऐबक आया ही नहीं नीचे। ऐबक ने बुंदेलखंड के शासक परमर्दी देव को पराजित किया। ऐबक को भारत में तुर्की राज्य का संस्थापक माना जाता है। वह दिल्ली का प्रथम तुर्क शासक था। कुतुबुद्दीन ऐबक को भारत में तुर्की राज्य का संस्थापक माना जाता है। वह दिल्ली का प्रथम तुर्क शासक था। तुर्क, तुर्की था, ये ध्यान रखना बच्चों। ऐबक ने सुल्तान की उपाधि ग्रहण नहीं की, बल्कि मलिक और सिपह सालार की उपाधि ही रखी। उसने नया अपने नाम का खुतबा पढ़ा और नए सिक्के चलाए। इस कारण उसे दिल्ली का स्वायत्त सुल्तान नहीं माना जाता। ना तो उसने सिक्के चलाए और ना खुतबा पढ़ा। गौरी के उत्तराधिकारी गयासुद्दीन महमूद ने उसे सुल्तान स्वीकार किया। गौरी के उत्तराधिकारी गयासुद्दीन महमूद ने उसे सुल्तान स्वीकार किया और 1208 में दासता से मुक्त किया। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि 1208 में वह दासता से मुक्त हुआ, जबकि 1206 में ही गद्दी पर बैठ गया, जबकि 1208 में वह दासता से मुक्त हुआ दो साल बाद। अतः वह भारत का शासक बनने के समय तकनीकी रूप से वह गुलाम था। मतलब जब बना था तब तो गुलाम ही था, बाद में दो साल बाद में मतलब वो दासता से मुक्त हुआ ना। गयासुद्दीन महमूद ने ऐबक को दासता से मुक्त करते हुए प्रतीक के रूप में एक छत्र भेजा। इस सम्मान दास मुक्ति पत्र को लाने वाला हसन निज़ामी थे। इस सम्मान को लाने वाले हसन निज़ामी थे। ये इंपॉर्टेंट है। गयासुद्दीन ने ऐबक को दासता से मुक्त करते हुए प्रतीक के रूप में एक छत्र भेजा, मतलब कि आज से ये गुलाम नहीं है। तो इस सम्मान को लाया कौन? लाया हसन निज़ामी। हसन निज़ामी लाया था। ऐबक की उदारता व दानशीलता के कारण उसे लाख बख्श, लाख बख्श भी कहा जा गया और हाथियों का दान देने के कारण पील बख्श भी कहा गया। तो लाख बख्श, पील बख्श, लाख बख्श और पील बख्श, ये ध्यान रखना बच्चों। कुरान का अत्यंत सुरीली आवाज़ में पाठ करने के कारण कुतुबुद्दीन ऐबक को कुरान खा भी कहा जाता है। तो लाख बख्श दान देने के कारण, पील बख्श हाथियों का दान देने के कारण और सुरीली आवाज़ में पाठ पढ़ने के कारण इसे कुरान का पाठ पढ़ने कुरान खां भी कहा जाता है। मिनहाज सिराज ने ऐबक को हातिम द्वितीय भी कहा है। किसने? मिनहाज सिराज ने इसे हातिम द्वितीय भी कहा है। हसन निज़ामी ताजुल मासिर का लेखक व फ़ख्र ए मुदब्बिर अदब उल हर्ब का लेखक को ऐबक ने संरक्षण दिया। तो एक तो हसन निज़ामी ताजुल मासिर का लेखक भी हो गया, प्लस यही वो व्यक्ति था जो इसने दास्ता पत्र लेकर आया था कि भाई आज से तू दास्ता से मुक्त हो गया है। तो ऐसा पहली बात तो ये ध्यान रखो। प्लस उसने क्या लिखा है? ताजुल मासिर हसन निज़ामी की। फ़ख्र ए मुदब्बिर उसने क्या लिखा? अदब उल हर्ब का लेखक माना जाता है। अदब उल हर्ब हर्ब, फ़ख्र ए मुदब्बिर अदब उल हर्ब का लेखक ऐबक ने इसको स्वीकार किया है, संरक्षण दिया है। ऐबक ने संरक्षण दिया है हसन निज़ामी को और फ़ख्र मुदब्बिर को। अब दिल्ली में कुतुबुद्दीन की नींव, कुतुब मीनार की नींव प्रसिद्ध सूफी संत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के नाम पर कुतुबुद्दीन ऐबक ने रखवाई। कुतुब मीनार की नींव किसने रखी? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। लेकिन ये कुतुबुद्दीन खुद के नाम पे नहीं है, ये है ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के नाम पे। कई लोग सोचे कुतुबुद्दीन कुतुब मीनार है तो कुतुबुद्दीन ने बनवाई है इसलिए अपने नाम से। नहीं नहीं, नाम अगर पूछे कि किसके नाम से बनवाई, किस, किस सूफी संत को के लिए ये डेडिकेट है, तो ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के नाम पर कुतुबुद्दीन ऐबक ने रखी। इसका निर्माण कार्य इल्तुतमिश ने पूरा किया। इसने तो नींव रखी थी लेकिन इसका काम पूरा खत्म करवाया इल्तुतमिश ने। याद रखना बच्चों। आगे बढ़ते हैं। कुतुब मीनार का प्रयोग आरंभ में अजान के लिए किया जाता था। ऐबक, अजान मतलब आपको पता ही है। ऐबक ने अपनी पुत्री का विवाह इल्तुतमिश से किया और इल्तुतमिश को सर जानदार अमीर शिकार का पद दिया। ऐबक ने अपनी पुत्री का विवाह, ऐबक ने, कुतुबुद्दीन ऐबक ने इल्तुतमिश से कर दिया। मतलब इल्तुतमिश इसका दामाद लगता था। इल्तुतमिश को सरे जानदार अमीर आखुर का पद, अमीर शिकार का पद दिया। ग्यारह सौ सत्तानवे ईस्वी में अहिलवाड़ा के युद्ध के बाद ऐबक ने इल्तुतमिश को खरीदा था। सत्तानवे में जब गुजरात से उसने युद्ध लड़ा था उस वक्त उसने इल्तुतमिश को खरीदा था और उसी से अपनी पुत्री का विवाह करवा दिया था और अपना दामाद बना लिया था। ऐबक के अजमेर के निकट कुतुबुद्दीन ऐबक ने चौहान सम्राट विक्रमादित्य चतुर्थ द्वारा बनाए गए संस्कृत विद्यालय को तोड़कर अढ़ाई दिन का झोपड़ा नामक मस्जिद बनवाई। इस इमारत पर संस्कृत नामक नाटक।
हरिकेली कुछ अंश अंकित हैं। तो ढाई दिन का झोपड़ा बनाने वाला भी कौन है? कुतुबुद्दीन ऐबक। विग्रह चतुर्थ द्वारा संस्कृत पहले विद्यालय था यहाँ पे, संस्कृत विद्यालय को तोड़ दिया उसने और बनाया फिर अढ़ाई दिन का झोंपड़ा, और नाटक उस पर लिखा हुआ है, हरिकेली नाटक लिखा हुआ है। ऐबक ने के एक अधिकारी इख्तियारुद्दीन मोहम्मद बिन बख्तियार खलजी ने बिहार और बंगाल, देखो अधिकारी, एक अधिकारी ने इख्तियारुद्दीन मोहम्मद बिन बख्तियार खलजी ने बिहार और बंगाल पर भी आक्रमण किए। नालंदा विश्वविद्यालय को नष्ट कर हजारों दुर्लभ पांडुलिपियों को जला दिया। तो बख्तियार खिलजी ने क्या किया? पांडुलिपियों को जला दिया नालंदा विश्वविद्यालय की। इस समय बंगाल में सेन वंश का शासक शासक लक्ष्मण सेन व राजधानी नदिया थी। बख्तियार बंगाल में कौन वंश शासन कर रहा था उस वक्त? जब कुतुबुद्दीन ऐबक था तो उस वक्त सेन वंश का शासन था और राजा था उस समय लक्ष्मण सेन। राजधानी उनकी थी नदिया। बख्तियार खिलजी ने नदिया पर आक्रमण किया और लखनौती को अपनी राजधानी बनाया। बख्तियार खिलजी की हत्या अली मर्दान खां ने कर दी थी। अब ये खिलजी जिसने नालंदा विश्वविद्यालय को जलाया था ना, इसकी हत्या किसने के लिए? अली मर्दान खां द्वारा करी गई थी। ऐबक ने ने बंगाल में कैमारूमी को भेजा। बंगाल में किसको भेजा? कैमारूमी को भेजा, जिसमें सैन वंश का शासन था ना, उसे वहाँ पे वहाँ पे भेजा। बंगाल में कैमारूमी को भेजा, जिसे अली, जिसने अली मर्दान को वहाँ का सूबेदार बनाकर बंगाल को दिल्ली सल्तनत का अंग बनाया। अली, जिसने क्या किया? अली मर्दान को वहाँ का सूबेदार बना दिया और बंगाल को दिल्ली का सल्तनत का अंग बना दिया। अब वहाँ का सूबेदार किसको बनाया? अली मर्दान को। किसको बनाया? अली मर्दान को, जिसने बख्तियार खिलजी ने जिसने जलाया था ना, उसको मारने वाले को सूबेदार बना दिया बंगाल का, और बंगाल को ऐसे सूबेदार बन, वहाँ अपना वाला सूबेदार नियुक्त करके और उसको हत्या लिया कैमारूमी को भेजकर। कुतुबुद्दीन ऐबक ने गजनी के ताजुद्दीन यल्दोज की पुत्री से विवाह किया। अब खुद ने कैसे शादी कर ली? खुद ने शादी करी ऐबक ने गजनी के ताजुद्दीन यल्दोज की पुत्री से विवाह किया। खुद ने तो अपनी बेटी की शादी किससे कराई थी? इल्तुतमिश से। और खुद ने शादी किससे की थी? यल्दोज की पुत्री से विवाह किया। अपनी बहन का विवाह सिंध के नासिरुद्दीन कुबाचा से कर दिया। अपनी बहन की शादी तो उसने करी सिंध के नासिरुद्दीन कुबाचा से। अपनी बहन की शादी तो करी नासिरुद्दीन कुबाचा से, कुबाचा से बाचा से कर दिया, बहन का ब्याह कर लियो और इल्तुतमिश से कर लिया अपनी बेटी का ब्याह और खुद ने शादी कर ली यल्दोज की बेटी से। ऐबक की सबसे बड़ी सफलता यह थी यल्दोज व कुबाचा दोनों ही मोहम्मद गोरी के गुलाम थे। देखो ये इंपॉर्टेंट है कि दोनों गुलामों को किस तरह अपना बनाया। यल्दोज को गुलाम ऐसे बनाया कि उसकी बेटी से शादी कर ली, कुबाचा को गुलाम बनाया कि कुबाचा से अपनी बहन को ब्याह करा दिया, और इल्तुतमिश को अपना ऐसे बनाया कि उसने विवाह कर दिया अपनी ही बेटी का उससे। ऐबक की सबसे बड़ी सफलता यह थी कि उसने गजनी के से संबंध विच्छेद कर भारत को सबसे उसके प्रभाव से मुक्त कर दिया। सबसे बड़ी सफलता क्या थी? गजनी से संबंध बनाकर। गजनी का शासक कौन था? गजनी ताजुद्दीन यल्दोज, जिसकी बेटी से शादी करी ना, उससे शादी करते ही तो संबंध बना लिए, संबंध विच्छेद कर भारत को उसके प्रभाव से मुक्त कर लिया। वज़ीर पद का प्रचलन ऐबक के काल में प्रारंभ हुआ। वज़ीर शब्द इंपॉर्टेंट है, ये आ सकता है कि वज़ीर शब्द किसकी देन है, तो वज़ीर शब्द जो then है बच्चों वो है, वज़ीर शब्द then है किसकी? वज़ीर शब्द then है ऐबक की। ऐबक ने वज़ीर दिया, ऐबक वज़ीर, वज़ीर ऐबक। फ़ख्र ए मुदब्बिर ऐबक का पहला वज़ीर था। फ़ख्र ए मुदब्बिर भारत के प्रथम मुस्लिम राजनीतिक विचारक भी थे। ऐबक की मृत्यु 1210 ईस्वी में लाहौर में चौगान के खेलते समय घोड़े से गिर जाने के कारण हुई। ऐबक को लाहौर से में दफनाया गया। ये ध्यान रखना, जहाँ इसने शासन किया जहाँ से वहीं पे इसको दफनाया गया। छः में बैठा था, दस में ये मर गया, आठ में इसको दास्ता से मुक्त किया था। फ़ख्र ए मुदब्बिर जो इसका वज़ीर था वो इसका संरक्षण प्राप्त लेखक भी था। ख़त्म, आज का टॉपिक ख़त्म हुआ। कल पढ़ेंगे हम आराम शाह के बारे में। ठीक है बच्चों, इसके बाद में आगे देखते हैं। आपको अगर पसंद आए तो लाइक, कमेंट एंड शेयर ज़रूर करें।